तो हेलो एवरीवन, आपका एक नए वीडियो में स्वागत करता हूं। तो भाई जलवा है इस मूवी का, Bade Miyan Chote Miyan की बात कर रहा हूं, bmcm जलवा है भाई, बहुत बड़ा जलवा है। मैं वैसे इस टाइम देखो वीडियो बनाता नहीं, लेकिन भाई जो मुझे पता लगा तो मैंने सोचा कि यार इसके बारे में ना पब्लिक को बताना बनता है और अभी बताना बनता है, रहा नहीं जा रहा था यार, मैंने सोचा बता दो। देखो भाई इसके बारे में जो मैंने आते कहा कि इस मूवी का जलवा बनता है, तो भाई एक एक वर्ड मेरा ना एकदम शुद्ध है, शुद्ध, और मैं सही कह रहा हूँ कि इस मूवी का जलवा है। और इस मूवी को अली अब्बास ज़फ़र ने बहुत ही बारीकियों से डायरेक्शन दी है। और मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि भाई देखो मुझे पता चला है, मैं इसलिए कुछ बोल रहा हूँ, क्योंकि इनडायरेक्टली यहाँ पे अली अब्बास ज़फ़र से जो है यहाँ से कुछ बात निकली है। एंड यहाँ पे दोस्तों जो इनसाइडर रिपोर्ट्स है वो निकल के आई है, बताया गया है कि भाई देखो सबसे पहली बात तो बजट जो मैंने आपको इसका बताया साढ़े तीन सौ करोड़ के आसपास है। फिर मैंने आपको ये भी बताया है कि ये बहुत ही बड़े स्केल पे, बिग स्केल, बहुत बड़े स्केल पे दोस्तों शूट हुई है। और सारी ज़्यादातर मूवी दोस्तों ये बाहर ही बाहर ही शूट हुई है, मतलब ओवरसीज़ में आप ये देख लो। और ओवरसीज़ में भाई अलग अलग शहरों में, अलग अलग स्टेट्स में मूवी शूट हुई है। साढ़े तीन सौ करोड़ से ऊपर का यहाँ पे इसका बजट है। फिर अली अब्बास ज़फ़र की अभी तक की सबसे ज़्यादा बेस्ट मूवी बताई जा रही है, जो अभी तक जो है अली अब्बास ज़फ़र ने डायरेक्शन दी है, उन सबसे अच्छी इस मूवी में आपको डायरेक्शन देखने को मिलेगी, ठीक है। एंड उसके जो पोस्टर आ रहे हैं भाई निकल निकल के, वो देखो यार, वो देखो हटो बचो आ रहे हैं। और इन सारी चीज़ों में रख के जो बात निकली है वो ये निकली है कि एक्चुअली में जो इसके एक्शन सीन है वो ज़्यादातर action scene Akshay and Tiger Shroff दोनों ने खुद किए हैं, खुद किए हैं। और आपने देखा होगा कि अक्षय कुमार की जो शुरू शुरू की फिल्में थी, शुरू शुरू की जो फिल्में थी उसमें अक्षय कुमार खुद ही ज़्यादातर एक्शन करते थे। आप देख लो, कोई सी भी देख लो अक्षय कुमार की, आपने खिलाड़ी 420 देखी होगी, वो जो हेलीकॉप्टर के ऊपर वो जो अक्षय कुमार खुद चढ़ के अपने आप को बांध, भले ही अपने आप को बांधा हो, लेकिन मैं आपको कहना चाह रहा हूँ कि आप इतना ही कर लो आपका पेशाब निकल जाएगा, इतना ही नहीं कर सकता कोई भी। तो उस दौर में भी अक्षय कुमार देखो खुद ही स्टंट करते थे। तो अब देखा जाए भाई, देखो अक्षय कुमार को अगर अपनी वही चीज़ दोहरानी है, एंड उस टाइम पे भाई बोलबाला चढ़ गया था कि भाई अक्षय कुमार तो भाई ये है वो है, तो अब उसी चीज़ को देखो दिमाग में रख के I think so Ali Abbas Zafar ने किस तरीके से भाई भाई देखो इतने बड़े बड़े एक्शन सीन है, मुझे तो थोड़ा बहुत लगता है कि हाँ भाई अक्षय कुमार ने किए होंगे, लेकिन मुझे नहीं लगता कि ज़्यादातर सारे किए होंगे, क्योंकि भाई एक्शन बहुत बड़े बड़े बहुत बड़े बड़े यहाँ पे बताए जा रहे हैं और बहुत बड़े स्केल पे अली अब्बास ज़फ़र ने इसको शूट किया और अलग ही यहाँ पे दोस्तों एक्शन देखने को मिलेगा। एंड मूवी का स्टाइल, मूवी का स्टाइल देखो ना, मूवी का स्टाइल है, स्टाइल है एक मूवी का, जैसे कि जवान मूवी का एक स्टाइल था ना, ठीक उसी तरीके से इस मूवी का भी एक स्टाइल है। जैसे जवान मूवी के अलग अलग पोस्टर निकल के आ रहे थे, ठीक दोस्तों इसके भी जो पोस्टर निकल के आ रहे हैं ना अलग स्टाइल में आ रहे हैं। अली अब्बास ज़फ़र अलग लेवल पे इस मूवी को दोस्तों लेके चल रहे हैं। एंड यहाँ पे कुछ स्टार कास्ट हैं जो कि लेडी हैं मूवी के अंदर, उनके नाम निकल के आए हैं। देखो नाम निकल के तो आए हैं भाई, सोनाक्षी सिन्हा भी हैं मूवी के अंदर, सोनाक्षी सिन्हा, मानुषी चिल्लर, एंड यहाँ पे भाई आयुष आ, क्या नाम है भाई, अलाया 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 एफ, जो I think so जो उसमें थी, I think कौन सी मूवी थी वो, Freddy, I think so Freddy में जो थी वो। एंड जाह्नवी कपूर मूवी के अंदर बताई जा रही है, Sonia Goswami under cover raw agent, and Yasmin Ellis BNC reporter, Zaina एसेप्सिक, क्या अजीब नाम है यार, नीना कुमार आर्मी ऑफिसर। मतलब दोस्तों ज़्यादातर इसमें एक्ट्रेस जो है ना भरी पड़ी हैं भाई, भरी पड़ी हैं। मानुषी चिल्लर, सोनाक्षी सिन्हा, जाह्नवी कपूर एंड भाई सोनिया गोस्वामी, भाई भरी पड़ी हैं एक्ट्रेस इस मूवी के अंदर। एंड देखो मुझे लगता है कि इसमें ना, इसमें जेंट्स यानी कि मेल एक्टर तो फाइट लड़ेंगे ही लड़ेंगे, लेकिन इसमें मुझे ऐसा महसूस हो रहा है कि फीमेल कैरेक्टर भी आपस में फाइट लड़ेंगी। जैसा कि टाइगर थ्री में हम लोगों को देखने को मिला था कैटरीना का जो फाइट सीक्वेंस था भाई वो काफ़ी अच्छा था। देखो चाहे मूवी इतना अच्छा जो है बॉक्स ऑफिस कलेक्शन नहीं कर पाई, लेकिन मूवी के जो कुछ सीन्स थे काफ़ी अच्छे थे यार, एक नए थे और चीज़ों को बहुत सारी बताया इंडियन सिनेमा को कि भाई ऐसा भी हो सकता है। अब देखो ये जो आर्मी ऑफिसर है, अब इस तरीके से जो एक एक्शन मूवीज़ बनती हैं, अब उन एक्शन मूवी को रख के अगर कोई इस तरीके से ऐसा कोई सीन डाले, मैं आपको कहता हूँ कि उस सीन पे तालियां बजेंगी, उस सीन पे तालियां बजेंगी। क्योंकि टाइगर थ्री का आप पूरा सर्कल देख लो, पूरे सर्कल में जो एक फाइट सीक्वेंस था वो कैटरीना वाला, बाथरूम वाला, उस सीन पे भाई तालियां बज गई थी। चाहे वो थोड़ा सा सीन हो, भाई मज़ा आया था पब्लिक को, क्योंकि लड़कियों की फाइट थी, लड़कियों की फाइट एक अलग सीन ले जाती है। अब यहाँ पे क्या है, यहाँ पे जो मेल एक्टर है उनकी तो फाइट भाई देखता आ रहा है आदमी बचपने से, लेकिन यहाँ पे बहुत कम मूवीज़ में देखने को मिलती है लेडीज़ फाइट। तो मुझे लगता है कि इस मूवी के अंदर लेडीज़ फाइट भी है, क्योंकि जैसा इनसाइडर से रिपोर्ट्स आ रही हैं दोस्तों, वहाँ से मैं मैंने पूछा भी है फ़ोन पे अपने दोस्त से कि भाई क्या मसला है, तो वो बता रहा है कि भाई देखो अलग लेवल पे जा रहा है मसला, एंड मूवी काफ़ी अलग है, एंड जो एक्शन सीक्वेंस दिए हैं मूवी के अंदर वो काफ़ी हटके हैं। ओके, अली अब्बास ज़फ़र की अपनी खुद की एक एक्शन की टीम है जो कि वो ज़्यादातर अपनी मूवीज़ में उन्हीं लोगों को बुलाते हैं, ठीक है। अब कैसा एक्शन इस मूवी के अंदर दिया गया है भाई, ये तो मूवी के जो टीज़र या ट्रेलर आएंगे ना उसमें पता लगेगा। बाकी यह है कि टीज़र की रिपोर्ट्स 22 तारीख को दोस्तों पता चली है कि 22 जनवरी को आएगा, एंड फाइटर के साथ में भी इस टीज़र को दिखाया जाएगा। बाकी दूसरी बात मैं करूँ पोस्टर, पोस्टर को लेके यह है कि इसका पोस्टर अभी तक ऐसा देखो उस तरीके से तो आया, ऑफिशियली दो तीन पोस्टर आ चुके हैं, लेकिन अभी क्या है वो आया था जब मतलब बहुत अभी टाइम हो गया, एक दो महीने हो गए। अब यहाँ पे अगर पोस्टर इस मूवी के आते हैं तो मैं बताता हूँ हंड्रेड परसेंट इस मूवी का बज़ बनेगा। वो क्यों कह रहा हूँ, वो इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि देखो अक्षय कुमार इस टाइम पे पूरे दिन में आप कहीं ना कहीं आप देखेंगे ट्रेंडिंग में बने हुए, और इससे पहले नहीं बने हुए थे। क्योंकि मूवी भाई देखो अगले साल अक्षय कुमार की बताई जा रही है तीन तीन मूवी आ रही है, तीन या चार मूवी मैंने सुनी है। पहली तो यही है bmcm, दूसरी सिंघम थ्री, चलो उसमें कैमियो मान लो, तीसरी स्काई फोर्स, चौथी अभी मेरे को पता चला है कि वेलकम थ्री का भी यहाँ पे कुछ ना कुछ पंगा लग रहा है, हो सकता है वेलकम थ्री भी एक अगले साल ही घुसेड़ दें। बाकी मैं तो यही जो है उम्मीद करूँगा कि भाई अगले साल अगले साल देखो अक्षय कुमार की ना एक चलो कैमियो के मान लो दो मूवीज़ बहुत हैं, मैं कहता हूँ स्काई फोर्स एंड bmcm बहुत है, पब्लिक हज़म कर जाएगी। अगर इससे ज़्यादा के अगर ये इन्होंने तीन लीड में घुसेड़ दी ना और एक कैमियो डाल दिया एक मूवी में, चार हो गई, तो मैं कहता हूँ मज़ा नहीं आएगा और पब्लिक बोर हो जाएगी, पब्लिक बोर हो जाएगी। मैं लिटरली आपसे कह रहा हूँ क्योंकि दो मूवी बहुत हैं, एक शुरू के एक साल के शुरू में आ जाए, एक साल के लास्ट में आ जाए, बीच में अगर कोई मूवी में कैमियो आ रहा है उसमें ज़रूरत है और बिल्कुल ज़रूरत के तौर पे वो कैमियो है, तो मैं आपको बताता हूँ बहुत बढ़िया जाएगी मूवी सिंघम थ्री भी। और सिंघम थ्री भी एक महाभारत की स्टोरी पे बेस्ड है, जिस तरीके से रोहित शेट्टी बता रहे हैं, तो मुझे लगता है कि वहाँ पर भी एक दमदार यहाँ पे कैमियो लगेगा अक्षय कुमार का। एंड bmcm के टीज़र दोस्तों 22 जनवरी को यहाँ पे कंफर्म होता हुआ दिख रहा है और पोस्टर इसके आगे पीछे आ सकते हैं क्योंकि अनाउंसमेंट तो ऑफिशियली मुझे लगता है कि 22 तारीख जिस दिन इसका टीज़र आएगा उससे पहले ही हो जाए तो अच्छी बात होगी। तो फिलहाल यह है कि दोस्तों भाई अली अब्बास ज़फ़र काफ़ी बड़े लेवल पे इस मूवी को बनाने जा रहे हैं और कोशिश यही है कि अच्छी बन जाए। हम तो यही चाहेंगे भाई। देखो अक्षय कुमार की मूवीज़ इतना ज़्यादा रन नहीं कर रही हैं, बॉक्स ऑफिस कलेक्शन में इतना ज़्यादा नहीं चल रही हैं, तो उम्मीद है कि अक्षय कुमार का एंड टाइगर श्रॉफ की भी बात करूँ यार मैं, लास्ट मूवी गणपत, फिर उससे पहले हीरोपंती टू आई थी जो वो भी अच्छी नहीं गई, फिर गणपत आई बहुत ही बुरी डिज़ास्टर गई। चलो अब उम्मीदें हैं दोनों ही स्टार्स से कि भाई ये मूवी दोनों ही स्टार्स की दोस्तों करियर को थोड़ा सा आगे चलाए एंड अच्छी जाए। उम्मीद तो यही है क्योंकि जिस हिसाब से अली अब्बास ज़फ़र ने मूवी को डायरेक्शन दी है, तो वो देखते हैं फिलहाल दोस्तों अगली अपडेट जो भी आती है मैं आपको ज़रूर बताऊंगा। तो मिलता हूँ आपसे अगली किसी वीडियो में। Thanks for watching.